हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी फाइनल ईयर के छात्र हैं, आप लोगों की प्रमोशन के बारे में जो है बहुत बड़ी डिटेल्स आई है। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने दोनों छात्रों के लिए बताया था, फर्स्ट ईयर के हों या फाइनल ईयर के। लेकिन फाइनल ईयर के सारे स्टूडेंट जो है वो कंफ्यूज हैं, उन्हें जो है समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट में भी पूछ रहे थे कि अगर फाइनल ईयर के छात्रों को प्रमोट किया जाएगा तो फिर किस तरीके से किया जाएगा। मतलब कि अधिकतर छात्र जितने भी फाइनल ईयर के हैं उन्होंने परीक्षा जो है वो दे दिया है। ज़्यादातर गवर्नमेंट के जितने भी छात्र हैं आईटीआई के, उनकी लगभग स्टूडेंट की परीक्षा कंप्लीट हो गई है। प्राइवेट आईटीआई के जो है काफ़ी स्टूडेंट बचे हुए हैं, मतलब फाइनल ईयर के छात्रों की भी अभी हंड्रेड परसेंट परीक्षा कंप्लीट नहीं हुई है। ज़्यादातर प्राइवेट आईटीआई के स्टूडेंट की परीक्षा नहीं हुई है। तो अगर प्रमोशन किया जाएगा तो जितने परीक्षार्थी हैं जिन्होंने अभी तक परीक्षा नहीं दिया है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है कि उनको प्रमोट कर दिया जाएगा, उनको परीक्षा भी देना नहीं पड़ेगा। लेकिन जितने भी परीक्षार्थी हैं फाइनल ईयर के जिन्होंने परीक्षा दे दिया है, इतनी मेहनत से उन्होंने जो है परीक्षा दिया, आप लोगों को पता होगा कि फाइनल ईयर के छात्रों को कितनी परेशानियां झेलनी पड़ी। फर्स्ट ईयर के छात्रों को उतनी परेशानी नहीं हुई जितनी आप लोगों को हुई। आप लोगों को भी पता है, हम लोगों को भी पता है, क्योंकि हम लोग आप लोग की अपडेट्स देते रहते थे तो सारी जानकारियाँ हम लोग को मिलती थी कि आप लोग का जो है डिसाइड किया गया था कि हंड्रेड किलोमीटर के अंदर ही आप लोग का जो है सेंटर होना चाहिए, लेकिन उससे भी दूर दूर यानी कि टू हंड्रेड किलोमीटर तक आप लोग परीक्षा देने के लिए जाते थे। उसके बाद परीक्षा देने जाते थे तो कभी एरर प्रॉब्लम के कारण परीक्षा कैंसिल, कभी आप लोग का क्वेश्चन ही नहीं आता था, कभी सिस्टम ही ओपन नहीं होता था। ऐसे करके बहुत सारी परेशानियां झेलते हुए इतनी ठंड में, कोरोना में आप लोगों ने परीक्षा दिया। तो इन छात्रों के साथ नाइंसाफ़ी होगी। प्रमोशन अगर हो जाएगा तो सभी छात्रों को प्रमोट कर दिया जाएगा, तो परीक्षा दें ना दें सब बात जो है वो बराबर हो जाएगा, सभी का मार्क्स सेम आ जाएगा। तो आखिर ऐसा नाइंसाफ़ी डिजिटी कैसे कर सकती है, तो उसके बारे में डिटेल्स मैं बताने वाली हूँ। किसी के साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी। डिजिटी ने सारा कुछ जो है डिटेल्स में बताया है, तो आप लोग के साथ मैं शेयर करूंगी। प्रमोशन तो होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, लेकिन उसका भी कुछ रूल्स रहेगा। ऐसे ही प्रमोशन डिजिटी नहीं कर देगी जैसे कि सभी छात्रों का हुआ। जैसे कि मान लीजिए फर्स्ट ईयर के छात्रों का, जितने भी पॉलिटेक्निक के छात्र थे, हाई सेकेंडरी के छात्र, उन लोगों को ऐसे ही प्रमोट कर दिया गया और जो है ऐसे ही मार्क्स दे दिया गया सभी को, आगे पीछे करके, थोड़ा बहुत आगे पीछे करके मार्क्स उनका दे दिया गया था। तो आखिर आप लोगों को किस तरीके से किया जाएगा, तो आप लोग डिटेल्स पूरा वीडियो देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जितनी भी आईटीआई से रिलेटेड अपडेट आएंगी आपको मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले सच्ची और सटीक जानकारी मिल जाएगी। आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और भी अपने अपने स्टेट का नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ताकि इससे जो है मुझे पता चलता है कि कौन-कौन से स्टूडेंट हैं, कौन-कौन से स्टेट के हैं, ताकि उस स्टेट का जो है मैं स्पेशल वीडियो बनाती हूँ और आप लोग के साथ शेयर करती हूँ।
तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जितने भी फाइनल ईयर के छात्र हैं, ये आपको पता है कि 90% या 100% ही कह लीजिए गवर्नमेंट छात्रों की जो है परीक्षा कंप्लीट हो गई है। आप लोग अगर गवर्नमेंट आईटीआई के छात्र हैं तो ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आप लोग की परीक्षा कंप्लीट हुई है, कितने छात्र की हुई है, कितने छात्र की नहीं हुई है। और लगभग जिनकी परीक्षाएं नहीं हुई है वो ज़्यादातर जो है वो प्राइवेट स्टूडेंट है, प्राइवेट आईटीआई के। तो प्राइवेट वाले भी स्टूडेंट जितने भी हैं वो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि क्या आप लोग की परीक्षा कंप्लीट हुई है या नहीं हुई। तो उन लोगों को जो है प्रमोट करेगी डीजीटी। पहले डीजीटी ने तय किया था कि सिर्फ और सिर्फ जितने भी आईटीआई के फर्स्ट ईयर के छात्र हैं उन्हीं को प्रमोट किया जाएगा, फाइनल के छात्रों को प्रमोट नहीं किया जाएगा। लेकिन कोरोना के हालात को देखते हुए कोरोना बढ़ता ही जा रहा है और इस कोरोना के हालात में जो है लॉकडाउन हर जगह लगाया जा रहा है, हर जगह नाइट कर्फ्यू सख्ती बरती जा रही है, सभी एजुकेशन संस्थान को बंद कर दिया गया है, आईटीआई सेंटर्स को बंद कर दिया गया है, मई तक बंद किया गया है, कुछ कुछ स्टेट में अप्रैल तक, पूरा अप्रैल जो है तीस अप्रैल तक। और बता दें कि कुछ कुछ स्टेट में से बिहार ले लीजिए तो अठारह मई तक जो है या सोलह मई तक जो है सभी संस्थान आईटीआई सेंटर बंद किया गया है। तो ऐसे में कुछ हो नहीं सकता है, ना पढ़ाई हो सकती है, ना ही एग्ज़ाम्स हो सकते हैं, ना ही आप लोग के रिजल्ट आ सकते हैं। तो इसमें जो है जितने भी आप लोग को पता होगा कि इस बार परीक्षा जो है डीजीटी ने बोला था कि सीसीसी के माध्यम से करवाया जाएगा, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का ही है संस्थान है, वहाँ पे जो है कंप्यूटर का जो है कोर्स करवाया जाता है, तो वहीं पे आप लोग की परीक्षा होनी थी। लेकिन अभी जो है कोरोना के कारण सभी कुछ बंद है, तो वो संस्थान भी बंद कर दिया गया है, तो वहाँ पर जो है परीक्षा लेना असंभव है। तो प्रमोशन के बाद जो है डीजीटी ने बोला है कि फाइनल के छात्रों को भी प्रमोट कर दिया जाएगा, क्योंकि काफ़ी छात्र परीक्षा दे चुके हैं, कुछ ही छात्र बचे हुए हैं, तो उनको प्रमोट कर दिया जाएगा। तो प्रमोशन में ये नहीं होगा कि आप लोगों को जो है सभी को एक समान प्रमोट किया जाएगा, बिल्कुल नहीं। डीजीटी जो है इस तरीके से नहीं करेगी। जिन छात्रों ने परीक्षा दे दिया है, जैसे कि मान लीजिए कि आपने परीक्षा दे दिया है और आपकी सारी परीक्षा कंप्लीट हो गई है, तो आपके मार्क्स को चेक किया जाएगा कि कितना कितना क्वेश्चन आपने सॉल्व किया है, कितना आपके मार्क्स आ रहे हैं, उतना ही मार्क्स आप लोग को दिया जाएगा। और जिन स्टूडेंट की परीक्षा नहीं हो, जैसे कि मान लीजिए कुछ स्टूडेंट की आ, सारी परीक्षा कंप्लीट हो गई है, बस एक दो सब्जेक्ट उनका नहीं क्लियर हो पाया है। कुछ कुछ स्टूडेंट का ऐसा भी था कि परीक्षा कैंसिल की गई थी एक दो सब्जेक्ट का, तो उसका परीक्षा अभी तक नहीं हुआ है, तो उनका जितना भी परीक्षा उन्होंने दे दिया है उसका मार्क्स मिलाया जाएगा और ऐड किया जाएगा जितना हाईएस्ट उन्होंने क्वेश्चन जो है आंसर करके आए होंगे। और जिन सब्जेक्ट का उन्होंने परीक्षा नहीं दिया है उसको जो है पास कर दिया जाएगा, मिनिमम जितना मार्क्स होगा उतने मार्क्स से पास कर दिया जाएगा। और उनकी कॉपी, पहले वाली कॉपी जिन्होंने जो स्टूडेंट परीक्षा दे चुके हैं और दो कॉपी का उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है, तो पहले की जितनी कॉपी का उन्होंने एग्ज़ाम दे दिया है सब्जेक्ट का, उसका मार्क्स को देखेंगे कि आखिर स्टूडेंट किस तरीके का हाई लेवल का है या फिर मीडियम लेवल का है, कैसा जो है पढ़ने में कैसा है, कैसा एग्ज़ाम दिया है, उसी हिसाब से प्रमोटर प्रमोशन वाली जो कॉपी है उसमें भी उसी हिसाब से मार्क्स दे करके उनको पास कर दिया जाएगा, फेल बिल्कुल भी नहीं होंगे।
और फ्रेंड्स जैसे कि बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने परीक्षा अभी तक दिया ही नहीं है, एक भी सब्जेक्ट का परीक्षा उन्होंने नहीं दिया है, तो उन लोगों का जो है डायरेक्ट उन लोगों को पास कर दिया जाएगा, हाईएस्ट मार्क्स उन लोगों को नहीं दिया जाएगा। मैं आपको बता दूं, आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइएगा। जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने परीक्षा दे दिया है, आप लोग बिल्कुल नहीं घबराइएगा कि जो परीक्षा नहीं दी है उनका मार्क्स ज़्यादा आ जाएगा और आपका मार्क्स कम आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि जिन्होंने परीक्षा नहीं दिया है उनको सिर्फ और सिर्फ पास मार्क्स दे करके और उनको पास कर दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि थर्टी मार्क्स में जो है आप पास हो सकते हैं, ट्वेंटी मार्क्स में पास हो सकते हैं, इस तरीके से जो है जैसे कि सिक्सटी क्वेश्चन आते हैं तो सिक्सटी क्वेश्चन में थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन अगर सॉल्व किए हैं तो पास हो जाएगा। तो ट्वेंटी नाइनटीन से ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, तो अगर इतना आप लोगों ने जो है सॉल्व कर लिया है तो आप पास हो जाएगा। अगर आपने परीक्षा नहीं दिया है तब भी इतने ही बीस क्वेश्चन का जितना भी मार्क्स आएगा उतना मार्क्स दे करके उनको जो है फाइनली पास कर दिया जाएगा। तो आप लोग को घबराना नहीं है, जिस तरीके से परीक्षा आप लोग की गई है वैसी ही Result आप लोग की आएगी और प्रमोट सभी छात्रों को कर दिया जाएगा, कोई भी छात्र फेल नहीं होगा। पहले सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ईयर के छात्रों को ऐसी सुविधा दी जा रही थी, अब फाइनल ईयर के छात्रों को भी ये सुविधा दी जा रही है। कोरोना इतना बढ़ रहा है कि जो है एग्ज़ाम लेना संभव नहीं है, इसलिए सभी छात्रों को प्रमोट करने की जो है पूरी उम्मीद है। और भी कोई अपडेट आएगी तो मैं ज़रूर शेयर कर दूंगी फ्रेंड्स। तो यही अपडेट आप लोग के साथ शेयर करना था। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई अपडेट और भी डिजिटल अपडेट देगी आप लोगों के लिए, कोई भी नोटिस आएगा तो सबसे पहले आपको मेरे चैनल के माध्यम से जानकारियाँ मिल जाएंगी। आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो है पूछने से क्या होता है, हम लोग को भी पता चलता है कि आखिर जो है क्या-क्या प्रॉब्लम है, आप लोगों के मन में क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, क्या आप लोग संतुष्ट हैं ये सारी अपडेट से या फिर नहीं है। अपने अपने स्टेट का नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि इससे मुझे ये भी पता चलता है कि कौन-कौन से स्टेट के स्टूडेंट हैं जो कि मेरे वीडियो को फॉलो करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आज इतना ही, thank you.